नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज है दिन सोमवार, दोपहर का टाइम हो गया है और मैं बनाऊंगी अब खाना। खाने में मैं बनाऊंगी राजमा चावल और साथ में पनीर। असल में पनीर मैंने बनाया सुबह था बच्चों के लिए, लेकिन उसमें क्या हुआ कि ग्रेवी जो है वो ज़्यादा होगी थी <clears throat> तो मैं पनीर लेके आई थी फिर दोबारा, तो मैं ग्रेवी को पका के पनीर उसमें मिक्स कर दूंगी। तो राजमा चावल और पनीर मैं बनाऊंगी। और आज मैंने उधर भी सबको बोला था, मैंने कहा सबका खाना मैं बना दूंगी इधर आज, तो इधर आ जाना। तो टाइम दो बजने वाले हो रहे। राजमा मैंने जो है रात ही भिगो के रख दिया था, ये देखो सुबह धोया भी था फिर भी झाग कितने आगे। और चावल भिगो दूंगी मैं अभी, तो फटाफट हो जाएगा। वैसे ज़्यादा टाइम तो लगता नहीं खाना वगैरह बनाने में, जल्दी जल्दी करेंगे तो हो ही जाएगा। और उनको मैंने फ़ोन कर दिया था उधर आशु को, जिज्जे जेर को, बल्कि मैं गई भी थी क्योंकि कल आशु घर से आई थी तो फिर मैं आज मिलने गई थी। मैंने कहा मम्मी और वगैरह के बारे में पूछ लूँ या कैसे भी। तो खैर चलिए जी, बातें होगी बहुत, मैं लगती हूँ अपने काम पे। कृष्णा स्कूल से आ चुका है, प्यूरू ही आएंगी तीन बजे, तो तब तक मेरी कोशिश है कि मैं खाना वगैरह बना दूँगी। तो खैर चलिए जी, लगते हैं।
तो जी मैं लग गई हूँ काम पे अपने, और खाने में मैं बनाऊंगी राजमा चावल और साथ में पनीर। पनीर वैसे मैंने सुबह बनाया था पर उसकी ग्रेवी ज़्यादा हो गई थी, तो फिर मैं पनीर और लेके आई थी। मैंने कहा ग्रेवी में दोबारा डाल दूंगी। और यहाँ पे सबसे पहले मुझे उबलने के लिए रखने चाहिए थे राजमा, मेरे दिमाग से निकल गया खड़े खड़े कि मुझे राजमा बनाना। मैं सबसे पहले चावल भिगोने लगी, फिर मुझे याद आया कि मुझे तो राजमा भी उबलने रखना था, और चावल भिगो के मैं पनीर के उसमें लग गई। फिर मुझे याद आया, मैंने कहा राजमा उबलना रखना, तो फिर मैंने राजमे को धो के अच्छी तरह उसे उबलने के लिए रखा। थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल के, थोड़ा सा तेल डाल के मैंने राजमे को रख दिया उबलने के लिए। और मेरी आवाज़ की तरफ से मैं सॉरी बोल रही हूँ, मुझे खुद नहीं पता लग रहा कि मेरी आवाज़ को क्या हो रहा। और आ ऐसी रही है जैसे गले में से ही आ रही है, फटी हुई सी आवाज़, जैसे गला बोलते हुए पता लग रहा है मुझे कि हाँ मेरे गले में कुछ हो रहा है। तो खैर देखिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है क्योंकि मुझे तड़का लगाना था दोबारा पनीर में। तो यहाँ पे पनीर का एक पैकेट मैं लेके आई थी दोबारा से, एक मैं सुबह लेके आई थी, वो कम रह गया था ग्रेवी में, बच्चों को सुबह मैंने स्कूल में दिया था बना के, तो फिर ये दूसरा आया था। और मैंने सोचा, मैंने कहा दोबारा ही मैं इसमें तड़का लगाऊंगी, तो मैंने यहाँ पे प्याज को चॉप कर लिया है और तड़का लगाने लगी हूँ मैं। हींग डाल दिया है, साबुत लाल मिर्च डाल दी है, धनिया जीरा पता नहीं डाला, हाँ डाला है। और उसके बाद ही प्याज में इसमें डाल दूँगी, मतलब जैसे एक प्रॉपर लगता है तड़का वैसे ही। और जो फिर ये भुन जाएगी तो हल्के से इसमें मैं हल्दी मिर्च वगैरह भी सोच रही थी डाल लूँगी। साथ के साथ ही मैंने चावलों का पानी रख दिया है। और तीन गैस का ये फ़ायदा हो जाता है, दो तीन गैस का जो चूल्हा होता है ना, ये फ़ायदा हो जाता है कि दो तीन चीज़ इकट्ठी बनने लगती है।
तो देखिए यहाँ पे चा-, प्याज भुन गई थी तो मैंने फिर जो ग्रेवी थी वो डाल दी। एक दो पीस इसमें पनीर का भी था तो वो भी डाल दिया, साथ में ही दूसरा पनीर भी मैंने इसमें डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये जो पनीर है ना ये ना फूलता है बहुत, एकदम से मोटा हो जाता है बहुत सारा फूल के। तो यहाँ पे मैंने रख दिया ग्रेवी, अ, मतलब पनीर पकने के लिए रख दिया। थोड़ा सा नमक मिर्च भी मैंने इसमें डाला था। चावलों का पानी उबल गया, मैं चावल भी डाल रही हूँ। आप सोच रहे होंगे कि मैं भी कुछ खा रही, तो मैं खा रही थी क्या बोलते हैं उसे, सौंफ। तो मैं सौंफ चबा रही थी। तो यहाँ पे देखिए मेरा जो पनीर है वो भी लगभग तैयार हो गया है। और उधर, अ, राजमे में भी कई सीटी लग गया है, तो मैं साथ के साथ ही उसमें भी तड़का लगा दूंगी। छोंक मैंने कर लिया है अपना, तैयार है। जो देखिए प्याज चाप, अ, चॉप कर लूँगी मैं, अब काट ली थी। और बाकी टमाटर वगैरह तो जो भी चीज़ें होती है वो मैं साथ के साथ ही कर लेती हूँ। और पहले मैं उधर ही गई थी आशू के पास ही, पहले मैं जब मकान पे गई थी फिर मैं आशू के पास गई, फिर मैं उनको बोल के ही आई थी, मैंने कहा खाना बना रही हूँ मैं, आ जाना उधर ही। तो फिर मैंने कहा मैं आ गई थी इसीलिए जल्दी, मैंने कहा चलो इतना मैं जाऊंगी इतना मैं खाना बना लूँगी, आ-, आएंगे ये इतना। तो यहाँ पे देखिए मैंने प्याज डाल दी है। और, आ, इसके बाद बस मैं सोच रही थी, मैंने कहा और क्या करूँ क्या करूँ <laughs> मतलब वैसे तो पता रहता है कि भाई क्या क्या करना है, लेकिन वो होता है ना कई बार कि कौन सा पहले करूँ। तो यहाँ पे प्याज तो भुन जाएंगी, तब तक मेरे जो टमाटर हैं वो भी हो जाएंगे। और खाने का मैं बताऊँ कुछ ऐसा स्पेशल तो था नहीं कि खाना है, मतलब वैसे तो ये होता है कि कुछ मतलब होता है ना कि छोटा मोटा सा कुछ फंक्शन कर लिया या कुछ वैसे, तब जाके होता है कि भाई कुछ सबको इकट्ठे कर लिया तो सब खाना खा लेंगे, लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं था। बस मुझे ये था, मैंने कहा एक तो आशू घर से आई थी, मैंने कहा इधर आ जाएंगे तो फिर जाके खाना वगैरह बनाएगी, तो मैं इससे अच्छा इधर ही बना लूँगी, तो सब एक जगह हो भी जाएंगे और खाना भी खा लेंगे और मतलब बैठ के बात भी कर लेंगे। फ़ोन पे हम चाहे जितनी मर्जी कर लें, लेकिन उतनी ऐसे नहीं हो पाती जितनी मतलब फेस टू फेस हो जाती है। और पापाजी के बाद ये पहली बार होगा कि भाई मैं मतलब हम सब लोग ऐसे खाने पे इकट्ठे होंगे या कुछ भी। तो बहुत सारी चीज़ें थी जो आशू ने फिर आके बताई भी घर से। बस अब तो यही है कि दुख कर सकते हैं, रो सकते हैं, या और तो कुछ नहीं कर सकते, अपने हाथ पैर मार सकते हैं, कुछ नहीं हाथ पल्ले लगता पर। तो देखिए बस जी यहाँ पे टमाटर भी मैंने डाल दिए थे, मसाले डाल दिए थे, और उसके बाद चावल जो है वो हो गए थे तो उनको भी मैंने निचोड़ दिया है। और फिर ये तब तक चावलों, अ, सॉरी राजमे का जो छोंक है ये भी हो जाएगा। सॉरी मैं असल में ना कल से मैं थोड़ी डिस्टर्ब सी हो रही हूँ, तो इसीलिए मैं बोलते हुए भी थोड़ी कंफ्यूज हो रही हूँ, तो उसके लिए सॉरी।
कुछ तबीयत भी इतनी ठीक नहीं लग रही मुझे अपनी, और बस इसी करके थोड़ा सा मैं कन्फ्यूजन से के दौर से मैं घूम रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे राजमे में मैंने लगा दिया है तड़का, और साथ के साथ ही अब बस मैं आटा बना के रोटियाँ भी बनाऊँगी, क्योंकि मैं सारा खाना पहले ही बना लेती हूँ, क्योंकि बाद में ये होता है फिर कि मैं भागी फिर हो जाऊँगी, इधर खाना देने का हो जाता है, उधर ये हो जाता है कि रोटियाँ भी बनानी है, तो कम से कम ये है कि खाना सारा तैयार हो गया तो देना ही रहता है, थोड़ी बहुत देर के लिए आप बैठ भी जाते हो। नहीं तो मेरा तो ज़्यादातर क्या होता है कि मेरा ज़्यादातर टाइम फिर खाने में ही निकल जाता है, उसके बाद अपना इतना मेरा बैठने का टाइम आता है, इतना ये चले जाते हैं। तो वैसे तो मैं हर बार ऐसे ही करती हूँ, मैं पहले ही खाना बना लेती हूँ, लेकिन कई बार होता है ना फिर भी कि मैंने कहा चलो थोड़ा सा बैठना है तो इतनी देर में वो फिर निकलने लगते हैं। तो यहाँ पे ना आ, मैं अपने फ़ोन में भजन वगैरह कुछ चला रही थी, जिसको कि मैं सुनती रहती हूँ, मन परेशान रहता है तो वही एक सहारा मिलता है। तो यहाँ पे मैंने चला ली है दोनों गैस, क्योंकि मुझे रोटी ज़्यादा बनानी है तो फटाफट बनानी पड़ेंगी, तो इसी वजह से फिर मैं दोनों गैस चला लेती हूँ। तीसरी गैस पे कुकर रखा है, और बस मेरी रोटियाँ सिकी ही थी पूरी पूरी, मतलब घी नहीं लगाया था, तभी जो है आशू और आ गई थी। जीजा जी पहले आशू और गुड्डू को छोड़ के चले गए थे, फिर ईशू के आने का टाइम होता है तो जीजा जी उसे लेने के लिए चले गए थे। पीयू रूही हमारी खुद ही आ जाती है बेचारी, तो वो ऐसा नहीं कि उन्हें लेने जाना पड़ता है, तो वो अपने आप से ही आ जाती हैं। तो देखिए यहाँ पे आशू आ गई थी, तो ये गांव में से जो मम्मी ने सामान दिया था वो लेके आई थी, लस्सी भी थी उसमें और मावा भी था और बुरा सा था कुछ, और जो टिफ़िन रात के टाइम गया था खाने का वो भी था, क्योंकि फिर मुझे वापस खाना भेजना था उधर कन्हैया के लिए, तो इस वजह से। तो देखिए बस मैंने उन्हें बोला, मैंने कहा बैठो अंदर, आ गई मैं, क्योंकि रोटियां यहाँ पे खुली पड़ी थी तो डर लगता है कि कहीं चींटी वगैरह ना चढ़ जाए, छिपकली वगैरह ना जाए, तो मैंने कहा मैं पहले रोटियाँ समेट दूँ, स्लेब समेट दूँ थोड़ा सा मैं, फिर आके मैं बैठ रही। तो यहाँ पे बस मैं थोड़ी देर के लिए पहले आंसू के पास बैठी, मैंने कहा जब तक सब आ जाते हैं तो थोड़ी सी देर मिल लेती हूँ, मैं बात कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं बच्चों को भी पूछ रही हूँ, और इतने में ही पीहू रूही भी आ गई थी, और ये आते ही इसी तरीके से करती है दोनों बहनें हमेशा, पीहू रूही लिपट जाती है, ये आके ऐसी हो तो रूही तो ऐसी हो जाती है जैसे पता नहीं क्या हो गया कितनी दूर। और यहाँ पे कृष्णा अपनी मम्मा को दिखा रहा है काम अपना। तो देखिए उसके बाद यहाँ पे फिर जीजा जी भी आ गए थे, ईशू भी आ गई थी। तो मैंने सोचा, मैंने कहा चलो जो है यहाँ पे पहले उन्हें खाना खिला देते हैं, क्योंकि पीहू के डैडी का तो कोई फिक्स टाइम है ही नहीं खाना खाने का कि हाँ वो आएंगे भी नहीं, ये भी नहीं उनका तो कंफर्म होता कि आएंगे भी नहीं। और कन्हैया का उधर ही जाना था। तो बस यहाँ पे मैं आ गई थी खाना लगाने के लिए। और मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ, जब मैं खाना देती हूँ सबको तो मैं खाना बड़े बर्तन में निकाल लेती हूँ और बर्तन वगैरह अपने सारे इकट्ठे कर लेती हूँ, जिससे कि मतलब मेरा होता है कि वही पहले ही मैं सारी तैयारी कर लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं देती हूँ। तो उसमें मुझे ऐसा लगता है कि बहुत भागा दौड़ी कम हो जाती है। अगर सिंगल जन है ना, मतलब एक ही जन है और खाने पे आ गया कैसे भी आ गया, तो पहले से ही की जो तैयारी होती है वही बहुत हेल्पफुल हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए फिर आशु भी आ गई कि ला मैं दिलवा दूँ खाना। मैंने कहा चल मैं लगा देती हूँ इनमें, आ, अंदर रख देना। तो यहाँ पे जो लस्सी थी तो इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर रहे क्योंकि एक दिन पहले की थी ये, और सर्दी हो ज़्यादा, मतलब पूरी सर्दी हो तो फिर तो लस्सी खट्टी नहीं होती इतनी जल्दी, लेकिन जब अभी गर्मी सी है थोड़ी मौसम में तो खट्टी सी हो रही थी, तो वो पानी थोड़ा सा गर्म करके वो मिक्स कर रही थी, क्योंकि लस्सी भी सभी को पीनी है और मतलब खट्टापन भी नहीं चाहिए, तो इसीलिए। तो यहाँ पे देखिए बच्चे सारे बैठ गए हैं, आंसू देने लगी थी इनको खाना, और मुझे मैं बाद में ही खाती हूँ। और मैं सही में बताऊँ, पता नहीं मेरे ही कुछ हो रहा है या क्या हो रहा, मुझे अपने बनाए हुए खाने में एक परसेंट भी स्वाद नहीं आता। ये सब बोलते रहते हैं कि अच्छा लग रहा, टेस्टी लग रहा बहुत, मतलब अपने आप से ही कहते रहते हैं, यूँ भी नहीं कि पूछ लो या कैसे भी। पर जब मैं खाने बैठती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि बस नमक मिर्च लग रहा मुझे और कुछ नहीं लग रहा। पता नहीं मेरे खाने में ही बहुत टाइम से ये दिक्कत आ रही है कि मैं जब भी खाना बनाती हूँ, खाने बैठती हूँ, तो मुझे उसमें स्वाद ही नहीं आता, पता नहीं क्या हो रहा। तो जी देखिए बस वो लोग खाना खाने लगे थे अंदर, और यहाँ पे मैं लगाने लगी थी कन्हैया के लिए खाना। कन्हैया के लिए क्या, तो खाना मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ही बनाती हूँ, तो मैंने कहा चलो भाई मैं एक्स्ट्रा ही दे देती हूँ उधर, क्योंकि कई बार बच्चे होते हैं देखिए दोबारा खाने लगते हैं, अब ये तो है नहीं कि जाके फिर दोबारा बनाओ, तो इसीलिए मैं खाना थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही दे देती हूँ, जिससे कि किसी और को भी अगर बाद में भूख लगे तो वो खा ले। तो लंच बॉक्स जो है वो मैंने कर दिया था पैक, और फिर मैं लगी थी बर्तनों में, क्योंकि आशू थोड़ी सी देर लेट गई थी, तो मैंने सोचा कि चलो मैं बर्तन कर लेती हूँ तब तक। और जिज्जा जी और गुड्डू चले गए थे उधर, गुड्डू को ट्यूशन जाना था, अपने कोचिंग जो उसकी क्लासेस है उनमें जाना था, और जिज्जा जी को कन्हैया का खाना लेके जाना था, तो वो दोनों निकल गए थे फिर। और मैं अपने बर्तनों पे लग गई थी, और बर्तन साफ करते करते ही पीहू के डैडी आ गए थे। तो सच में इस तरीके से ना, मतलब जब पास में कोई होता है तो मन की बात करने का, अपनी तकलीफ़ कहने सुनने का या किसी के साथ शेयर करने का एक मौका मिल जाता है, जो मतलब ज़्यादातर हम लोगों को नहीं मिलता। मतलब हम हमारे अंदर क्या दिक्कत आती है कि कहना तो बहुत कुछ होता है लेकिन हम नहीं बोलते, वैसे मतलब बात नहीं कर पाते। और मेरा तो इतना गंदा हिसाब है कि मैं रोना ज़्यादा ठीक लगता है मुझे कि मैं रो लूँ अकेले बैठ के बजाय किसी को कहने के। और इस टाइम ना मैं सही में, आप लोग बोलोगे कि दीदी ऐसे बोल रही, पीहू के डैडी है, और मैं सच में कई बार मेरा मन होता है कि मैं उनसे बैठ के बात करूं, और पर उनका टाइम नहीं होता, तो मैं ना अकेले ही रो के अकेले ही चुप हो जाती हूँ। बहुत बार होता है ऐसा कि मतलब बच्चे भी होते हैं कई बार, तो बच्चे भी बेचारे देखते रहते हैं, तो अपने आप को फिर अपने आप में भी ये होता है कि नहीं भाई बच्चे रो देख के परेशान हो रहे, पर कई बार ना रुका ही नहीं जाता बिल्कुल भी, कहीं बिल्कुल नहीं रुका जाता। कुछ भी काम करते हुए अचानक से कुछ याद आ जाए या कोई बात ऐसी हो जाए तो इतनी होता है कि मैं अपने आप ही रो के अपने आप ही चुप हो जाती हूँ, जितनी देर रोना अपना मन सा हल्का करके चुप हो जाती हूँ। रात को इसके डैडी भी लेट आते हैं सारा कुछ, और दिन में भी वो बहुत कम आते हैं, आते भी हैं तो बस खाना खा के ही निकल जाते हैं। तो मतलब एक होता है ना कि हाँ भाई हस्बैंड वाइफ आपस में बैठ के कुछ बात कर लें, तो वो वाली चीज़ नहीं है। और मैं सच में उस चीज़ को बहुत मिस कर रही कि हाँ भाई मैं बैठ के इनके साथ बात करूँ कि पापा जी के बारे में या कैसे भी। तो खैर जी देखिए यहाँ पे पीहू के डैडी ने भी खाना खा लिया था। उसके बाद मैंने फिर बनाई थी चाय मिस्त्री जी के लिए, क्योंकि उन्हें खाना खाते ही जाना था, तो मैंने उन्हें उधर खाना दिया किचन सी को समेट के साथ के साथ ही बस फिर मैंने जो है चाय बना दी और वो चाय लेके फिर चले गए थे।
तो जी टाइम बज के चार बज के पाँच मिनट हो रही और मेरा किचन का काम सारा निपट गया। पीहू के डैडी भी खाना खा के चले गए और मिस्त्री जी की चाय भी ले गए। तो आंसू अभी लेटी हुई थी, तो फिर मैंने सोचा इतना, मैंने कहा चलो फटाफट मैं अपने काम ही निपटा लेती हूँ, फिर मैं आराम से बैठूँगी। तो अब मेरा काम निपट गया, देखती हूँ। वैसे वो लेट रही थी, अभी मैंने देखा था तो आंसू लेट रही थी, तो मैं कहा चलो कोई नहीं, और बस अब मैं थोड़ी सी देर बैठूँगी। क्या मैं भी देखूँगी, अगर लेटी रही आंसू तो फिर तो मैं भी थोड़ी सी देर लेट जाऊँगी और फिर उठ के चाय वगैरह का देखूँगी, चाय बनाऊँगी या कुछ। जीजा जी और गुड्डू चले गए थे उधर, कन्हैया का खाना लेते गए थे। ओए होए गिर गया क्या? बच गया नहीं, गिर गया भाई <laughs> पानी। खैर चलो जी मैं मिलती हूँ आपको थोड़ी देर में।
तो जी काम करके मैं भी फिर थोड़ी सी देर लेटी रही, फिर उसके बाद हो गया था चाय का टाइम। चाय का टाइम क्या चार चार साढ़े चार तो बज ही रहे थे जब मैं लेट गई थी। फिर मैं आधे घंटे बाद उठ गई, पाँच बज रहे होंगे। तो फिर मैं यहाँ पे मैं चाय लेके आई और चाय के साथ देने के लिए भी मेरे पास था नहीं कुछ भी, तो मैं कहा चलो अभी तो ऐसे ही काम चला लेती हूँ। अभी मैं क्योंकि कुछ भी चीज़ ले नहीं रही, राशन वगैरह कुछ नहीं ले रही क्योंकि शिफ्ट करना है, तो इस वजह से मैंने कहा फिर जितना सामान होगा उतना ही ज़्यादा उठा के रखना पड़ेगा, लेके जाना पड़ेगा, तो इसीलिए बस मैं मैंने कहा उधर ही लूँगी। हाँ जिस चीज़ की ज़रूरत सी पड़ती है वो मैं कर लेती हूँ। पीहू सो गई थी हमारी और रूही और ईशू ये कर रही थी अपनी पढ़ाई। कृष्णा और रूही इन दोनों को सुलाना बहुत मुश्किल है। पीहू हमारी फिर भी सो जाती है, अगर ये दिन में भी सोगी ना फिर भी ये रात को सो जाएगी जल्दी ही, लेकिन अगर इन दोनों में से कोई से को बाई चांस जगा दिया, मतलब सुला दिया, हाँ, तो ये नहीं सो, ये नहीं फिर सोएंगे दोबारा। रात को भी इन्हें पता नहीं कितने लेट हो जाता है। तो खैर देखिए जी चाय पी, उसके बाद थोड़ी देर हम लोगों ने बातें की। फिर इसके डैडी यहाँ पे आए थे आशू को लेके जाने के लिए उधर। तो यहाँ पे ये ना कुछ बता रहे हैं, हम ब्लॉग कर रहे हैं उधर मकान के बारे में बात। तो यहाँ पे ये मुझे यूँ कह रहे थे कि इंदु मुझे ना वो स्लेब का जो ग्रेनाइट है वो उतरवाना पड़ा और इस इस तरीके से ये दिक्कत हुई वहाँ पे।
कि मतलब वो फिर उतरवा के दोबारा ही लगवाना पड़ा। और टाइलें भी इन्होंने फर्श वाली अंदर जो लगी थी वो उतरवा के इन्होंने दोबारा लगवाई, क्योंकि उन्होंने वो वैसे नहीं लगाई थी जैसे मतलब इन्हें चाहिए थी इस तरीके से। तो ये बहुत चीज़ें ऐसी हो रही है वहाँ पे जो ये दोबारा दोबारा करवा रहे हैं और इसकी वजह से भी काफ़ी टाइम लग रहा। तो खैर देखिए जी, यहाँ पे आशू, ईशू और इसके डैडी चले गए थे और बच गई थी मैं और तीनों बच्चे। कृष्णा जा लिया था छत पे अपनी साइकिल चलाने के लिए, तो बस मैं आई छत पे, फिर मैंने कहा चल आए कपड़े उतार लेती हूँ। और मौसम ना आज थोड़ा बादल सा हो रखे थे मौसम में, तो मैंने कहा चल थोड़ी सी आज मैं छत पे भी घूम लूँगी, क्योंकि बहुत दिन हो गए छत पे आए हुए भी। आती हूँ कपड़े वगैरह लेके चली जाती हूँ ऊपर से, वैसे नहीं कि थोड़ा सा घूम लिया या कुछ कर लिया। तो यहाँ पे बस देखिए जी, अभी मैं कपड़े लेके उतार के इनको रख दूँगी और उसके बाद मैं थोड़ी सी छत पे घूमूंगी। और आज सच में जैसे आशू हर आई, जीजा जी भी आए, इतनी तो बातचीत जीजा जी से या किसी से नहीं हुई, आशू से ही हुई मेरी थोड़ी बहुत जो जितनी भी बातचीत हुई। पर फिर भी ये रहता है कि नहीं भाई एक दूसरे से बात करते हैं तो थोड़ा सा मन हल्का हो जाता है। और मैं आप लोगों से भी बोलूँगी कि प्लीज़ अपने मन में कोई भी बात मत रखिए, कोई ना कोई ऐसा इंसान सबके जीवन में होना चाहिए कि जिससे कि वो अपनी बातें शेयर कर सकें। हाँ, लेकिन भरोसे वाला होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए कि जो मौका मिलने पे आपसे थोड़ा सा गुस्सा होने पे ही आपकी वो सारी चीज़ें सबके सामने गा दे। तो इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखिए। हाँ, एक ऐसा ज़रूर होना चाहिए जिससे कि आप अपनी चीज़ें शेयर कर सकें। तो जी देखिए, खैर बस यहाँ पे मैं थोड़ी सी देर घूमूंगी फिरूंगी, उसके बाद मैं जाके नीचे कपड़े वगैरह तय करूँगी। तो इस वीडियो को रोकती हूँ मैं यहीं पे। कैसी लगी ज़रूर बताइए, अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। मिलती हूँ जल्दी ही, तब तक के लिए राधे राधे, बाय बाय।